आप अपना YouTube चैनल गब खोल रहे हैं? मेरे हर स्टुडेंट का एक YouTube चैनल है जी हाँ चाहे वो ऑनलाइन स्टुडेंट हो, चाहे ऑफलाइन स्टुडेंट हो चाहे परसनल क्लासेस ले रहा हो मुझसे दूर, मुंबई से दूर कहीं पर किसी कोने में देश के रहता हो और वहां से जुड़ा हो हर किसी का अपना YouTube चैनल है बहुत जरूरी आज के टाइम पर आपका social media presence होना आप अपना चैनल कब खोल रहे हैं? आप कब active हो रहे हैं social media पर? आज कर सुनाओगा ना अपने? कई सारी कास्टिंग भी social media से ही हो रही है जितने भी actors हैं सब Instagram पर, YouTube पर, Facebook पर जितने भी social media accounts हैं वहां पर active हैं और ये चीज बहुत impact कर रहे हैं casting में अगर आप actor बनना चाहते हैं ना तो आज से अपनी planning चालू कर लीजिए डेली अपनी photos अपलोड करिये अच्छे अच्छे quality वाले photos वीडियोज डालिये कौन से वीडियोज डालेंगे? घूमने फिरने वाले नहीं आपको डालने हैं audition videos डेली monologues लीजिए प्रैक्टेस करिये और अपने YouTube channel पर उसको अपलोड करिये क्या पता आपकी वीडियोज वाइरल हो जाए क्या पता किसी casting director तक पहुँच जाए और उनको आपकी acting अच्छी लग जाए क्या पता किसी producer तक पहुँच जाए क्या पता किसी production house तक पहुँच जाए आज का दौर बहुत इंट्रेस्टिंग है दोस्तों बहुत ही मज़ेदार है अभी आपको बहुत जादा hard work करने की ज़रुत नहीं है smart work करने की ज़रुत है smart work करिये और इसो social media है ना इसका use करिये अगर आप आज social media का use नहीं कर रहे है हमारे YouTube चैनल पर बहुत सारे audition वीडियो से वहां से आप monologues लीजिए कोई भी फिल्म अगर आप देखते हैं वहां पर आपको कोई सीन अच्छा लगता है तो वो monolog आप अपने paper पर लिख लीजिए इस तरीके से आप बहुत सारे monologues एकठा कर सकते हैं उनको perform कर सकते हैं और अपनी acting skills को YouTube चैनल के जरिये लोगों तक पहुँचा सकते हैं अपनी publicity आपको खुद करनी पड़ेगी अगर नहीं करेंगे तो पीछे रह जाएंगा और उसका नुकसान सिर्फ और सिर्फ आपको होगा दोस्तों आज ही पहला कदम उठाईए इस चैनल को आप लोग तुरन सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि इस तरह के बहुत सारे tips and tricks मैं आप सब के लिए लाता रहूँगा मिलता हूँ जल्दी आप से अपनी अगली वीडियो में तब तक आप सब अपना ख्याल रखेगा और सब्सक्राइब कर लिजेगा